Hello everyone, my name is Aditi Chaudhary. Welcome to my channel. अक्सर हमें अपनी डेली लाइफ में ऐसे सेंटेंसेस बोलने की ज़रूरत पड़ती है जैसे उसने मुझे अकेले में बताया, मैं तुमसे अकेले में बात करूंगा, वो तुमसे अकेले में मिलना चाहता है, उसे अकेले में समझाओ। ऐसे हिंदी के सेंटेंसेस को इंग्लिश में बोलने के लिए हम privately वर्ड का यूज़ करते हैं, जिसका मतलब हिंदी में अकेले में से होता है। इसको लेकर सेंटेंसेस बनाने का रूल देखते हैं। इसका रूल बहुत ही सिंपल है। सेंटेंस की स्टार्टिंग होती है हमारे सेंटेंस के मेन पार्ट से, जो कि किसी भी टेंस में हो सकता है, और लास्ट में privately आता है। चलिए अब कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे आपको इसका मतलब पूरी तरह से समझ में आ जाए। उसने मुझे अकेले में बताया। He told me privately. He told me privately. मैं तुमसे अकेले में बात करूंगा। I will talk to you privately. I will talk to you privately. वो तुमसे अकेले में मिलना चाहता है। He wants to meet you privately. He wants to meet you privately. उसे अकेले में समझाओ। Make him understand privately. Make him understand privately. तुम्हें उसे अकेले में डांटना चाहिए था। You should have scolded her privately. You should have scolded her privately. क्या मैं आपसे अकेले में बात कर सकता हूँ? May I talk to you privately? May I talk to you privately? आप अगर चाहें तो यहाँ पर मे की जगह कैन का भी यूज़ कर सकते हैं और ऐसे बोल सकते हैं can I talk to you privately. लेकिन अगर आप अपने सेंटेंस को पोलाइट बनाना चाहते हैं तो कैन की जगह मे का यूज़ करना प्रेफर करिएगा। अब एक सेंटेंस आपके लिए, हम तुम्हें अकेले में बताएंगे। इसको हम इंग्लिश में कैसे बोलेंगे यह आप मुझे कमेंट्स में बताइए। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and make sure you press the bell icon right next to the subscribe button so that you get notified whenever I post new videos. अब हम मिलेंगे नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।